Hello friends, welcome back at our channel. स्वागत है दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल में। गाइज़ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम लोग काफ़ी सारे फैक्ट्स को जानेंगे जिसके कारण हमारा selection नहीं हो पाता है। आपकी जो एंट्रेंस एग्ज़ाम्स स्टार्ट हो गया है आपका फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर, यानी फर्स्ट नवंबर से ही ज़्यादातर एंट्रेंस जो स्टार्ट हुए हैं और लास्ट वीक ऑफ नवंबर से भी काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स चल रहे हैं। तो इसमें से काफ़ी सारे कोर्सेज़ के जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम्स वो हो गए हैं, लेकिन अभी बहुत सारे बाकी भी है, जैसे आपका B A, B S C, B com का एंट्रेंस होना है। तो इसके अलावा भी काफ़ी सारे कोर्सेज़ हैं। तो इसमें आपको ये सारे फैक्ट्स जानना काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि जैसे आपको कितने क्वेश्चंस करना है, आपका क्वेश्चन पेपर आप देंगे तो उसमें क्या-क्या आपको ध्यान रखना है, किसकी वजह से आपका selection नहीं हो पाता है, एंड पेपर आपको किस हिसाब से करना है, कौन सा क्वेश्चंस पहले करना है, कितना करना है, कितना नेगेटिव मार्क्स है, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे। और selection, selection जो है आपका स्पेशली ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि selection आपका क्यों नहीं होता, आपका कैसे होगा selection, क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान रखना, कौन-कौन सी बातें आपके माइंड पे होनी चाहिए अभी। और आपका जो अभी इस फेज़ में आप हैं तो आप काफ़ी नज़दीक हैं एंट्रेंस एग्जाम्स के, आपका शायद ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर को एंट्रेंस है, यानी B A, B S C, B com वालों का। तो इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें, कौन-कौन सी बातों को ध्यान में रखना है कि माइंड पे लेके चलना है कि कैसे हमको प्रिपरेशन करना है, अभी किस चीज़ पे आपको ध्यान देना है, कौन से टॉपिक्स पे आपको ध्यान देना है, ये सारी बातें जो है, जितनी भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है आपके एग्जाम्स के रिगार्डिंग में, सारी चीज़ों को आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगा। एंड वीडियो तक, वीडियो में जो है लास्ट तक बने रहिएगा और चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिएगा। इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब चीज़ अच्छे से समझेंगे और ध्यान रखेंगे एंट्रेंस एग्जाम्स तक, जब तक आपका selection ना हो जाए तब तक आप इस चीज़ों को ध्यान रखेंगे, यानी जब तक आपका एग्ज़ाम ना हो जाए। अगर आप इस, इन बातों को, इन, इस जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, इन सभी चीज़ों को आप फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह I am sure कि आपका selection हो जाएगा। एंड गाइज मैं वीडियोज़ जो है अभी अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि इसके काफ़ी सारे रीज़न है। मैंने आपको बताया था कि मैं किसी, मेरा जो मेन मोटिव था वो आपका सपोर्ट था सिर्फ कि मेरे वजह से कुछ और स्टूडेंट आ जाए। जैसे मैं एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी का पार्ट बन चुका हूँ, मैं पढ़ रहा हूँ यहाँ से, तो मेरे, मेरे तरह काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जो यहाँ तक पहुँच सके, तो उनके लिए मैं चैनल बनाया था। एंड मुझे बहुत खुशी है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है जुड़ चुके हैं चैनल से, अभी भी जुड़ रहे हैं एंड मैसेज भी करते हैं, मैं का-, सभी का रिप्लाई भी करता हूँ। एंड कुछ मैसेज मैं कई दिन से अपडेट नहीं पाता हूँ, इंस्टा पे मैं जाके रिप्लाई भी नहीं कर पाता हूँ, तो इसके लिए आप दुखी नहीं होइएगा। ओके गाइज़, हम बताने की कोशिश करेंगे आपको काफ़ी अच्छे से, आप वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा, सारी चीज़ें मैं समझाने की कोशिश करूंगा। थोड़ा ज़्यादा बोल देता हूं इसलिए कि वीडियोस जो है ना अपलोड नहीं हो पाती, तो वो सारे रीजंस आपको बताने पड़ता, मतलब बताना पड़ता है। अगर आपको बातें अच्छा नहीं लगता तो आप स्किप करके मतलब जहाँ से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स स्टार्ट हो रहे हैं आप वहाँ से देखेंगे। ओके गाइज़, लेकिन कुछ सोचना नहीं है। सो गाइज स्टार्ट करते हैं हम। सबसे पहले हम फैक्ट से स्टार्ट करेंगे। एंड गाइज अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं अगर वीडियोस अपलोड नहीं कर रहा हूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं आपके साथ नहीं हूँ, आपका सपोर्ट नहीं करता हूँ, आपको आपके बारे में नहीं सोचता हूँ। हर टाइम एवरी मोमेंट मैं आपके ही बारे में सोचता हूँ कि नहीं, इनके जितने भी स्टूडेंट जुड़े हुए हैं SZ Study से, इनका selection कैसे हो जाए, ये चीज़ें मैं ध्यान में रखता हूँ। ओके गाइज, मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा काफ़ी डिटेल में कि आपको कितने क्वेश्चंस करना है, पेपर कैसे करना है, अभी इस फेज़ में आपको क्या पढ़ना है, नहीं पढ़ना है, किस हिसाब से आपका रिवीजन करना है, बुक जो है आपका बुक कितना इम्पोर्टेंट है। क्योंकि गाइज मैसेज आए थे मेरे पास, काफ़ी सारे स्टूडेंट ने मुझे फ़ोन भी किया, मैं कितने कईयों का जो है फ़ोन रिसीव भी नहीं कर पाया हूँ। एंड गाइज बोल रहे थे कि जामिया का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ ये मेरा काफ़ी मतलब बहुत ही ख़राब गया, selection के काफ़ी कम चांसेस हैं, अब मेरे पास लास्ट होप है एमयू, मैंने एडमिशन भी कहीं नहीं लिया। तो ऐसे काफ़ी सारे कमेंट हैं जिसके लिए मैं ये वीडियो बनाया हूँ। तो गाइज़ घबराना नहीं है, मैं सबसे पहले आपको अपने बारे में बता दे रहा हूँ कि मैंने सिर्फ एमयू में ही अपना फॉर्म अप्लाई किया था, मैंने जामिया, B H U, J N U और कहीं नहीं अप्लाई किया। मैंने सोच ही लिया था कि मैं जब एमयू का ही भर रहा हूँ तो मुझे यहाँ जाना है। मेरा सबसे जो फर्स्ट प्रायोरिटी मेरा एमयू ही था। मैंने एमयू को सेलेक्ट किया और एमयू में मेरा हंड्रेड परसेंट दे के मैंने प्रिपरेशन किया एंड काफ़ी अच्छा रैंक भी आया। मैंने सब कुछ आपको बता दिया कि मेरे कितने रैंक आए थे, मैंने कैसे पढ़ाई किया था, ये स्ट्रेटजी मैंने आपको बता दिया है। ओके गाइज, उसी हिसाब से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि आपको अभी किस मतलब किस मोड पे आपको आप हैं, कैसे आपकी प्रिपरेशन होनी चाहिए, कौन से टॉपिक को कैसे पढ़ना है, एंट्रेंस में आपको पेपर स्पेशली पेपर कैसे करना है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं कि गाइज आप देखिए, अभी जो आप सबसे पहले मैं आपको बुक के बारे में बता रहा हूँ कि आपके पास जो बुक है ना, ये आपका एक डायरेक्शन है सिर्फ। मुझे कुछ स्टूडेंट ने मैसेज किया कि सर एक भी क्वेश्चन नहीं फंसा, फंसा है क्वेश्चन, आप नहीं पकड़ पाए, आपने पढ़े नहीं सही से, आपने पढ़ा नहीं। आप अगर पढ़े होते सही से तो आप पकड़ पाते कि ये क्वेश्चन कहाँ से आया, कौन से बुक से आया। और ये बात कहना गलत है कि कोई भी एक भी बुक, कोई एक पर्टिकुलर बुक जो है आपका एग्जाम्स के लिए, कोई भी एग्जाम्स के लिए सफिशेंट है। सफिशेंट नहीं है, ये आपके नॉलेज पे बेस्ड होता है। एग्जाम्स आपका नॉलेज चेक करने के लिए किया जाता है, क्या आप, आपको पास होने के लिए किया जाता है और आपके नॉलेज पे बेस्ड होता है। अगर आप उसके लायक हैं तो आप सेलेक्ट होते हैं, नहीं तो नहीं होते हैं। आपने कोई भी जैसे नाच गाइड पढ़ा, मैंने कंसेप्टम पढ़ा था, मैंने कभी नहीं कहा था कि सारे क्वेश्चंस कंसेप्टम से ही पढ़े फंसे थे, कुछ नहीं फंसा था, मतलब लगा ही नहीं था कि फंसा है। एग्ज़ाम जो है काफ़ी मतलब टफ तो टफ कह ही सकते हैं, टिपिकल होता है, मतलब डिफ़िकल्ट नहीं होता। तो टिपिकल वही कवर कर पाएगा जिसने पढ़ा है, मतलब जो डिटेल में पढ़ा है, चीज़ों को समझा है, एक एक फैक्ट्स को समझा है, समझने की कोशिश किया, वही क्वेश्चंस को हंड्रेड परसेंट कर पाएगा। तो यहाँ पे हम गलती भी कुछ काफ़ी सारे कर पा कर देते हैं कि हमको पता नहीं है कि कितने क्वेश्चंस करना है, कैसे किस हिसाब से क्वेश्चन को शुरू करना है। आपके हाथ में जब भी क्वेश्चन पेपर आएगा तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि क्वेश्चन पेपर ले, ये बात आपको ज़्यादा ध्यान रखना, आपकी प्रिपरेशन से ज़्यादा ये चीज़ आपको समझना ज़रूरी है कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट अगर आप कर ले रहे हो ईजिली, हंड्रेड क्वेश्चंस का पेपर होना है, आपने काफ़ी अच्छे प्रिपरेशन करके गया है, तो आप इसमें देखिए कि क्वेश्चन उठाइए और देखते जाइए। सबसे पहले तो आप एक स्लाइटली जो है ऐसे कवर कर ले, मतलब देख लेंगे, पढ़ लेंगे, रीड कर लेंगे कि क्वेश्चन किस टाइप का पूछा है। लेकिन नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, आप डायरेक्टली सॉल्व करना ही स्टार्ट कर देंगे।
तो आपको जो एम आर सीट दिया जाएगा वो पहले ही दिया जाता है, आप उसको पहले फिल कर लेंगे, उसके बाद आप क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आप देखेंगे कि इस पर क्या हो रहा है। अगर इस पर अगर आप बन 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 पकड़ है हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट ही देखना है कि हंड्रेड परसेंट अगर आपका पकड़ है तो आप इसको टिक करेंगे। कौन सा आंसर आप श्योर हैं कि ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर है, तो इसको टिक कर लेंगे, इसको गोल कर लेना है, कवर कर लेना है। ये क्वेश्चन हो गया। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकेंड अगर आपका आ रहा है तो इसमें आपके लग रहे हैं कि नहीं फिफ्टी परसेंट ही ये मैं श्योर हूँ कि ये आंसर है, तो इसको छोड़ देना आपको, इसको अभी नहीं करना, बाद में देखना है, इसको हल्का सा टिक लगा देख के छोड़ देना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड देखना है कि नहीं ये हो पा रहा है, तो उसी हिसाब से आपको क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है ये कर लेना है। तो इस हिसाब से जो क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट होगा ना, जैसे वन टू हंड्रेड तक आप गए, उसमें से फिफ्थ नहीं बना, टेंथ बन रहा है, एलेवेंथ नहीं बन रहा, सिक्सटीन्थ बन रहा है, तो जो क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट होगा सबसे पहले आपको उसको कवर करना है और उसको आपको बना लेना है। उसके बाद आपको काउंट करना है कि मेरे हंड्रेड परसेंट सही कितने क्वेश्चन हुए, मतलब कितना मैंने कर पाया हंड्रेड परसेंट जो सही है। अगर आपके फोर्टी आ रहे हैं तो आपको छोड़ना नहीं है, और भी क्वेश्चन आपको करने की ज़रूरत है। अगर आपके सिक्सटी प्लस आ रहा है, सिक्सटी प्लस आ रहा है तो आपको और टच ही नहीं करना क्वेश्चन पेपर। एक दो शायद अगर आप मन करें कि नहीं इसमें हमको एटी परसेंट चांसेस लग रहे हैं कि यही जो है यही आंसर है, तो वो सब वो सारे क्वेश्चन आप कर लेंगे। लेकिन गाइज एक बात मैं आपको बता दे रहा हूँ कि फैक्ट है, सबको लगता है, दिल नहीं मानता है कि नहीं नहीं छोड़ सकता मैं, कर ही लेता हूँ, जो होगा देखा जाएगा। तो ये गलती नहीं करना। अगर आप सिक्सटी प्लस पे हैं, हंड्रेड परसेंट सिक्सटी प्लस पे हैं तो आपको छोड़ देना है, लाख दिल बोले छोड़ देना है, क्योंकि आपके जो अगर मतलब एजम्पशंस जो है कि नहीं ऐसे कर रहा हूँ ये लग रहा है मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं, तो वो सारे क्वेश्चन रॉन्ग हो जाते हैं, ज़्यादातर गलत होते हैं, सही होने के चांसेस बहुत कम होते हैं, क्योंकि दो ऑप्शन नहीं है कि एक गलत है एक सही, चार ऑप्शन होते हैं उसमें तीन गलत है और तीनों में सिमिलरिटीज़ होते हैं, जो राइट है उसी के सिमिलर होते हैं सारे क्वेश्चन। तो इसलिए आपको हंड्रेड परसेंट जो लगेगा ना उस पर करना, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग सिस्टम है उसको ध्यान पे रखते हुए। तो आपका जो हंड्रेड परसेंट होगा, अगर सिक्सटी प्लस जा रहा है, सिक्सटी प्लस जा रहा है तो सही है, आप पेपर छोड़ देंगे, हो गया भाई मैंने कर लिया अपना काम, और selection आपका कंफर्म है, कोई नहीं रोक सकता आपका selection, और आप रैंक भी अच्छा आएगा आपका, क्योंकि आपने उन्हीं क्वेश्चंस को किया जो आपको हंड्रेड परसेंट पता है, आपने अंदाजी कुछ भी नहीं किया, ठीक है गाइज। और उसके बाद जैसे जिनका अगर थर्टी हुआ, थर्टी ही हुआ उनका, तो ये क्या करेगा भाई, ये तो छोड़ नहीं सकता, थर्टी में तो selection होना नहीं है, तो ये कम से कम थर्टी क्वेश्चंस और कवर करेगा, थर्टी क्वेश्चंस और करेगा जिसमें फिफ्टी परसेंट चांसेस लग रहे हैं कि ये आंसर है, सिक्सटी परसेंट ये लग रहा, लग रहा है, तो ये सारे क्वेश्चंस आप कवर कर लेंगे। और फिर भी नहीं हो पा रहा तो और मतलब टेन ट्वेंटी क्वेश्चंस जो है और आप कर लेंगे, जो आपके पेपर्स जो फिर आपका प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट बन जा रहा है, तो आप कर लेंगे क्वेश्चन, या फिर छोड़ने से अच्छा तो कर ही लेना है, लेकिन सारे के सारे नहीं करना है, सारे के सारे करेंगे तो आपके जितने अच्छे मार्क्स हैं वो सारे आप लेके डूब जाएंगे। लेकिन अगर आपका फोर्टी बन रहा है तो आप क्वेश्चन कोशिश कीजिए कि और थर्टी क्वेश्चन किया जाए। अगर आपका सिक्सटी प्लस बन रहा है तो फिर तो आप सही हैं, आप सेलेक्ट हो गए हैं।
तो ओके गाइज, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। और नेक्स्ट टॉपिक जो है, मैंने तो पेपर के बारे में आपको बता दिया, अगर इसमें भी आपको कुछ समझ नहीं आया कि कैसे लिखना है भाई, किस क्वेश्चन को मतलब किस हिसाब से करना है, तो फिर आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, मैं कोशिश करूंगा आपका रिप्लाई करने का। उसके बाद आप अभी इस टाइम पे पढ़ेंगे क्या, ये बड़ा मैटर है। आपने अगर अभी तो कुछ नहीं पढ़ा तो बहुत मुश्किल है भाई आपके लिए। मैं क्या सजेस्ट करूं आपको, आप ही बस उसी लाइन पे जैसे जैसे बताया जा रहा है या जो समझ में आ रहा है पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए आप। अगर आपने काफ़ी मतलब प्रिपरेशन बहुत अच्छा कर लिया तो आप सेट्स बनाओ, प्रैक्टिस करो क्वेश्चंस के। लास्ट ईयर गाइज सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि बता रहा हूं कि देखिए, मतलब सबसे पहले नहीं, सबसे पहले तो बहुत पहले स्टार्ट कर चुके हैं। आपका जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है ना आपके लिए, वो लास्ट ईयर के पेपर्स आप ज़रूर कवर कर लो। आप नहीं करते हो, मुझे पता चल रहा है कि आप, सॉरी गाइज सॉरी गाइज वो स्लाइड सिस्टम है ना, वो एग्जैक्टली मतलब डायरेक्ट बैक हो जाता है। सो गाइज स्टार्ट करते हैं फिर। देखिए, मुझे लगता है कि आप लास्ट ईयर के पेपर्स को उतना प्रायोरिटी नहीं देते हैं गाइज, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी एग्जाम्स के लिए, लेकिन रिपीट नहीं होगा, लेकिन आपका सेंस जो है ना आपका काम करने लगेगा उस हिसाब से। आपके जो क्वेश्चंस आएंगे ना आप कवर कर लोगे। मुझे उम्मीद है, मैं जब गया था ना, मैं जब निकला था, जैसे मेरा टेंथ को अगर पेपर है तो मैंने एट्थ को यहाँ से अपना ट्रेन लिया था और नाइन्थ को तो मैं पहुँच गया था। उसके बाद एक दिन वहाँ पे रेस्ट लिया, फिर ये पेपर। तो मैं रास्ते में ही अगर मैंने लास्ट ईयर के पेपर्स, जैसे मेरे कुछ पेपर्स मतलब रिवाइज़ नहीं किया था, जैसे आप पढ़ते हैं ना जीके का आपने पढ़ रहा थे, आपने अगर नोट्स बनाया तो उसको याद कर लिए। तो मैं उसी तरह के लास्ट ईयर के जितने भी पेपर्स थे ना, मैं अलग से एक बुक, मेरा एक फ्रेंड था पटना से, उससे वो मिल गया था हमको, तो उसके पास एक बुक था जिसमें सारे क्वेश्चन ही थे। तब 2013 से भी पहले का था कुछ क्वेश्चन, तो सारे सिर्फ वो बुक ही था सिर्फ क्वेश्चंस का, तो वो मैं बुक लिया उससे, वो छोड़ दिया था। मैं कहता भाई इसकी हमको ज़रूरत है अभी, तो वो बुक मैंने लेके ट्रेन में जब मैं था ना, सफ़र पे जब मैं था, तो वो उस बुक को मैं वहाँ पे भी कवर किया। मतलब हालांकि मैं तो पढ़ रखा था इधर से, लेकिन जो चीज़ें मैंने नहीं पढ़ा था उसको मतलब एग्जाम से दो दिन पहले भी मैंने लास्ट ईयर के सारे पेपर्स को जैसे याद कर लेते हैं ना, उस हिसाब से माइंड पे मैं सेट कर लिया था कि 2017 में कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे इस टॉपिक पे, मतलब कैसे क्वेश्चंस आए हैं, किस हिसाब के क्वेश्चन को सेट किया गया था, जैसे बाबर पे आप आ, या मुस्लिम रूलर जितने उस पर क्वेश्चंस कैसे आए थे, ये सारी चीज़ों को, जैसे कोई नेशनल मतलब नेशन बिल्डिंग है या कुछ भी है तो उस पर क्वेश्चंस कैसे बने थे, जैसे मॉन्यूमेंट्स हैं जितने इंपॉर्टेंट मॉन्यूमेंट्स जितने हैं तो उस पर क्वेश्चंस कैसे आए थे, ये सारे क्वेश्चन मैंने सेट कर लिया था अपने माइंड पे। तो आपका खुद का स्ट्रेटेजी होना चाहिए कि यार कैसे मतलब पेपर मतलब पूछा जाता है कैसे, तो ये लास्ट ईयर के पेपर से आपको अंदाज़ लगाना है कि कैसे करेंगे, मतलब जो क्वेश्चन इस पर ये वाला टॉपिक पे किस हिसाब से पूछा गया लास्ट ईयर में, तो वही आएगा, उसी हिसाब से कुछ पैटर्न चेंज हुआ है, सिक्सटीन्थ में कैसे पूछा गया, सेवनटीन्थ में उस टॉपिक पर कैसे क्वेश्चन पूछा गया। तो अगर आप ये पकड़ बना लेते हो ना, हंड्रेड परसेंट आपका selection फिक्स है।
अगर आप इस हिसाब से आपका स्ट्रेटजी इस पैटर्न पे नहीं बन रहा है तो आपका selection नहीं हो पाएगा गाइज, क्योंकि आप एक बुक को मान लिए हैं कि नहीं मैंने ये पढ़ लिया तो selection हो ही जाएगा, क्योंकि मुझे जो बताने वाला बंदा है उसका हो गया। ऐसा कुछ भी नहीं है, नहीं होगा। मैं आपको बता दे रहा हूँ कि नहीं होगा। आप मेरी बात को मानिए। आपको स्मार्टली मैंने शुरू से किया है कि हार्ड वर्क की ज़रूरी नहीं है, स्मार्ट वर्क ज़रूरी है। स्मार्ट वर्क कीजिए, आप चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए कि कैसे कवर किया जाए। मैंने आपको बताया था कि टेंथ में टेंथ रीजनिंग मेरा सही हो गया था, हालांकि मैंने रीजनिंग के लिए उतना ज़्यादा नहीं पढ़ा था, लेकिन कैसे हुआ वहाँ मुझे एग्ज़ाम हॉल पे इतना कॉन्फिडेंस इतना बढ़ गया ना कि नहीं यही एक आंसर है तो यही है। एक ज़रा सा कन्फ्यूज़न वाला चीज़ लेके नहीं घूमना है कि नहीं ये हो सकता है भाई, ये इसमें टेन परसेंट लग रहा है, इसमें फिफ्टी परसेंट परसेंट गिनने में आप नहीं लगेंगे। आपको जो मतलब लग रहा है कि नहीं एग्जैक्टली यही आंसर है, मैंने यही पढ़ा। फिर से सॉरी गाइज डिस्टर्ब होया था आपको। देखिए गाइज एकदम एग्जैक्टली जो मतलब आपने पढ़ रखा है कि नहीं यही है आंसर, तो उस पर टिक करना। और इंशाल्लाह आप एक पेपर जो है जब आप आंसर की से मिलाओगे ना, दो दिन बाद आपका आंसर की आया था ऑफिशियल, उससे मिलाओगे तो आपका हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा, क्योंकि कार्बन पेपर आपके पास रहेगा। ओके गाइज, एंड गाइज कुछ बात हम आप कर लेते हैं इस पर कि आपका जो अभी टॉपिक्स जो है पढ़ना है ना वो कैसे पढ़ना है और रिवीजन जो है किस हिसाब से करना है। गाइज जितने भी चीज़ें हो रही है इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि आप समझ ही पा रहे हैं कि क्यों आ, आ रहा है, कॉल्स आ जाते हैं, डिस्टर्ब हो जाता है आपको, थोड़ा आप इग्नोर कीजिएगा इन सब चीज़ों को। सो गाइज टॉपिक्स आपको मैं बता दे रहा हूँ कि आपको टॉपिक्स जो है ना कैसे कवर करना, कौन सा। देखिए गाइज अभी आपका जो मैटर है ना वो करंट अफेयर्स को लेकर आप बहुत ज़्यादा परेशान है। आपने अगर जामिया का एग्ज़ाम दिया होगा आप में से कोई भी, या आपका कोई फ्रेंड दिया, तो आप उससे पूछ लीजिएगा कि कितने करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आए थे और आपने कितना कर पाया, तो उससे आपको अंदाज़ लग जाएगा कि करंट अफेयर्स कितना हमें मजबूत करना है या कैसे पढ़ना है। गाइज मैंने एक वीडियो में इंपॉर्टेंस बताया था करंट अफेयर्स का कि क्या ज़रूर, कितना इंपॉर्टेंट है। ज़्यादा ध्यान मत दीजिए इसमें, आप जीके वाला पोर्शन और Aligarh movement, Indo Islamic culture को मजबूत कीजिए जो आपका रैंक इंप्रूव करेगा। करंट अफेयर्स आप हज़ार क्वेश्चन पढ़ के जाइएगा ना, मुझे नहीं लगता कि उसमें दो को क्वेश्चन आएगा। इसलिए मैं शुरू से कह रहा हूँ कि उतना पकड़ मत बनाइए उसमें, उतना आप लाइटली कवर करने की कोशिश कीजिए ना उसको, मतलब नहीं पढ़ा हुआ अगर आ गया तो सही है, बन जाएगा ना तो कोई दिक्कत नहीं। भाई फाइव क्वेश्चंस उसके आएंगे, आपके जीके के फोर्टी क्वेश्चंस आ रहे हैं, इंडो इस्लामिक कल्चर के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आ रहे हैं, इस पर आप न दे के अपना टाइम करंट अफेयर्स पे क्यों वेस्ट कर रहे हैं, जो फाइव क्वेश्चन ही पूछे जाने हैं जिसमें आपको ल-, मुझे लगता नहीं है कि आप कवर कर पाएंगे, क्योंकि मैंने, मेरे साथ ऐसा ही हुआ था। लेकिन आप कर लेंगे, मैं उम्मीद करता हूँ अच्छा है, कर लेंगे तो पढ़ना जर-, ज़रूरी है। करंट अफेयर्स की भी बस ऐसे लाइटली ऐसे कवर करते चले गए, देखते चले गए कि ये क्वेश्चन है, ये फलाना डैम वहाँ कंस्ट्रक्ट हुआ, इतने इनॉग्रेशन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वहाँ जाके ये इनॉग्रेट किया, वहाँ पे ये लॉन्च हुआ, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना। वैसे आप न्यूज़पेपर वगैरह डेली तो पढ़ते ही होंगे तो उससे पता ही चल गया होगा। एनआरसी हो गया, ये सारी चीज़ों पे जैसे जो जो बिल आया था उसके बारे में थोड़ा सा जानकारी, जम्मू एंड कश्मीर के बारे में कुछ पता कर लिया, आर्टिकल थ्री सेवेंटी के बारे में कुछ पता कर लिए।
इन्फॉर्मेशन उससे कलेक्ट कर लिए। तो ये सारी चीज़ें करंट अफेयर्स पे ध्यान रखना। और रीजनिंग रीजनिंग पे आपको पकड़ बनाना है। जैसे डायरेक्शन के रिगार्डिंग आप डायरेक्शन मुझे तो नहीं लगता है कि आप कवर नहीं कर पाएंगे। डायरेक्शन के रिगार्डिंग हो गया, फैमिली सिस्टम वाला हो गया, जो जेंडर वाला इक्वलिटी, वो सारी चीज़ों पे पूछा जाता है, मतलब रिलेशन से पूछा जाता है, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में पूछा जाता है, नंबर सीरीज़ पे पूछा जाता है। ये सारे जो जितने भी है ना, आप हंड्रेड परसेंट इसको कवर कर लेंगे। और मैं तो शुरू से ही कह रहा हूँ कि आपको अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ रखा था ना रीजनिंग में, तो आप फिर भी नाइन्टी परसेंट, अगर आपने कुछ नहीं पढ़ रखा था तो फिर भी आप नाइन्टी परसेंट कवर कर लेते रीजनिंग को, क्योंकि आप अगर लास्ट ईयर के पेपर्स नहीं भी बन रहे हैं लेकिन वहाँ आप जाके बना लेंगे, मुझे उम्मीद है। और देखिए गाइज, रीजनिंग पे आपको ध्यान रखना है कि टाइम का ध्यान रखना पड़, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप जो है टाइम टेन मिनट एक ही रीजनिंग का क्वेश्चन में दिमाग लगाते लगा, उसको छोड़ देना, बाद में करना है, छोड़ देना। जो बन रहा है सबसे पहला आपका नज़र जो होगा ना क्वेश्चन पेपर पे आप जो डालेंगे अपना नज़र, तो सबसे पहले हंड्रेड परसेंट वाला जो आपको एग्जैक्टली पता है जिसका आंसर एकदम इजीली कवर कर दिया, उसको सर्किल कर दिए, उसका काम फिनिश। अगर ऐसे ही क्वेश्चन आपके सिक्सटी हो रहे हैं तो भाई क्या ज़रूरत है हमको, जि, जिसका आंसर हमको पता नहीं वो हमको कवर, हम कवर करेंगे, क्या ज़रूरी है हमको। तो आप जिन पे हंड्रेड परसेंट आप पकड़ बना रहे हैं ना, वो सारे क्वेश्चन आपको पहले करना है। बाकी रीजनिंग के छूटे या कोई सा भी क्वेश्चन छूटे क्या फ़र्क पड़ता है, आपका जो हंड्रेड परसेंट जिसमें पकड़ है उसको कवर कर लिए ना। अगर आपका सिक्सटी प्लस आ गया तो आपको भाई सेलेक्ट हो गए, तो और हमको क्या ज़रूरत है कोई और क्वेश्चन टच करने की, छोड़ देंगे पेपर वहीं के वहीं। ओके गाइज, I hope कि आप सब कुछ समझ गए। एंड टॉपिक्स गाइज आपको जहाँ तक हो सके आप रिवीजन कीजिए। अभी इस मोमेंट पे आपको सिर्फ रिवीजन करने की ज़रूरत है। और रिवीजन किस टॉपिक को करेंगे आप, मैं आपको बता दे रहा हूँ, जीके वाला, यानी जिन, जिसको हम जनरल अवेयरनेस बोलते हैं, जीके वाला पोर्शन आप रिवीजन करेंगे, इंडो इस्लामिक कल्चर वाला करेंगे, अलीगढ़ मूवमेंट को रिवीजन करेंगे, Indo Islamic culture, Aligarh movement, GK, ये तीन टॉपिक है ना, आपका रैंक बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव करेगा, आपके एग्जाम्स में काफ़ी हेल्प होगा, आपके नॉलेज में भी काफ़ी हेल्प होगा ये सारी अगर आप कवर कर लिए हैं और रिवीजन कर रहे हैं तो। गाइज रिवीजन करना नहीं छोड़िएगा, लाख पढ़ने से अच्छा है रिवीजन करना, क्योंकि आप अभी अगर आगे पढ़ेंगे तो वो सारी चीज़ें बेकार जाएगा आपका, क्योंकि आप जो दो तीन महीने पहले पढ़े हैं उसको भूल चुके होंगे आपका, क्योंकि हमारा माइंड जो है साइकोलॉजिस्ट का है, हम नहीं कह रहे हैं, साइकोलॉजिस्ट कह रहा है ये कि एट्टी परसेंट जो चांसेस है वो भूलने की तरफ होता है। अगर आप हंड्रेड परसेंट पढ़ रहे हो तो ट्वेंटी परसेंट ही आपका याद रहेगा, एट्टी परसेंट आप भूलते हैं। तो गाइज़ रिवीजन पे पकड़ बनाना है, रिवीजन करना और लास्ट ईयर के पेपर्स को देखते रहना। गाइज़ मैं फिर से वीडियो लाऊंगा आपको इसी टॉपिक पे, क्योंकि ये टॉपिक ज़्यादा ज़रूरी है कि आप, आपको पढ़ाने के अलावा, क्योंकि आपको कोई टॉपिक जैसे जीके का कुछ आपको बताने से अच्छा है कि ये सारी चीज़ें आपको समझाया जाए कि कैसे, क्योंकि गाइज़ आप पेपर देख पा रहे हैं जामिया के, मेरे काफ़ी सारे स्टूडेंट मुझे मतलब कॉल कर रहे हैं, काफ़ी सारे हमारे फ्रेंड्स जो हैं वो मुझे कॉल कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं कि नहीं हो पाया, अब मेरे लास्ट होप है एमयू, यहाँ पे भी लगता है कि नहीं होगा। हिम्मत नहीं हारना है, आपको लास्ट मोमेंट तक मेहनत करते रहना जब तक आपका एग्जाम्स ना हो जाए, आपका selection ना हो जाए। और गाइज हंड्रेड परसेंट आपका एमयू में selection होगा, मैं मेन मोटिव ही था कि आपको AMU लाया जाए। मैं AMU का स्टूडेंट हूँ तो यहाँ पे मैंने ज़्यादा फोकस किया है और मैं ऐसा नहीं कि मैं अदर यूनिवर्सिटीज़ के बारे में नहीं बताया हूँ, सभी यूनिवर्सिटीज़ के बारे में बताया हूँ, लेकिन AMU पे मैंने ज़्यादा फोकस किया है। तो गाइज़ आपका AMU में जितने भी AMU के लिए स्टूडेंट है इंशाल्लाह सबका selection होगा, हंड्रेड परसेंट selection होगा। आप मेहनत कीजिए और कंसिस्टेंसी के साथ रोज़ाना अभी पढ़ने की आपको ज़रूरत है। Every day ten to eight to ten hours पढ़ा कीजिए और कवर कीजिए, रिवीजन ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए एंड गाइज selection हंड्रेड परसेंट होगा। गाइज काफ़ी सारी मैंने ज़्यादा बातें कर दिया होगा, अगर आपको अच्छा नहीं होगा लगा होगा तो जहाँ जहाँ आपको अच्छी लगे तो आप मतलब वहाँ वहाँ देख लीजिएगा। लेकिन अभी मैंने स्टार्टिंग में भी बताया था एंड मुझे तो नहीं लगता कि आपको पसंद नहीं होगा आया होगा बातें, क्योंकि गाइस ज़्यादा बातें मैं भी नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि टाइम भी नहीं मिल पा रहा, वीडियोज़ भी नहीं बना पा रहा हूँ। लेकिन आपका सपोर्ट आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि इन सभी बातों के लिए काफ़ी सारे स्टूडेंट वेट करते हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट को मोटिवेशन मिलता है इन सब बातों से, क्योंकि उनको पता है कि मेरे जो भाई जो बता रहे हैं ये खुद वहाँ पर पहुँचा हुआ है, इसने खुद किया हुआ है, इसने खुद एंट्रेंस पास किया, तब जाके एडमिशन लिया और पढ़ाई भी कर रहा है वहाँ से। तो इसलिए काफ़ी सारे स्टूडेंट को उम्मीद है, इसलिए मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके गाइस, I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ जो आपके फ्रेंड्स एंट्रेंस एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.